बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं डॉक्टर करिश्मा कौशिक और आप सभी दर्शकों का astro Tak चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। astro tak को आप सब देख सकते हैं Facebook और यूट्यूब से, तो Facebook पे लाइक कमेंट शेयर फॉलो जरूर करें। यूट्यूब पे बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब करना ना भूलें। वहीं पे आपके मन में किसी भी प्रकार का प्रश्न है तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं www.astrotak.com पे लॉग ऑन करके, यहाँ पर जुड़ करके पूछ सकते हैं प्रश्न कॉल के द्वारा भी, और साथ ही साथ अपना प्रश्न आप मुझे लिखकर भी भेज सकते हैं। आज है 27 सितंबर 2022, दिन है आ, मंगलवार का। मगर वहीं पे अगर हम बात करें नवरात्रों की, नवरात्रे आरंभ हो चुके हैं और आज है दूसरा नवरात्रा। आज माता ब्रह्मचारिणी की पूजा आराधना की जाती है। और वहीं पे अगर आज के हम पंचांग की बात करें तो आश्विन मास की शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि रहेगी। ये तिथि देर रात्रि यानी 28 तारीख लग चुकी होगी और ये तिथि रहेगी सुबह के दो बज के अट्ठाईस मिनट तक। वहीं पर इसके बाद जो है तृतीय तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र चित्रा रहेगा 28 सितंबर सुबह छह बज के चौदह मिनट तक। इसके बाद स्वाति नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। और राहु काल की अगर बात करें तो तीन बज के सोलह मिनट दोपहर से लेकर के शाम के चार बज के पैंतालीस मिनट तक का राहु काल का समय रहेगा। तो इस दौरान आपको किसी भी प्रकार का मांगलिक कार्य नहीं करना है। चंद्रमा कन्या राशि में गोचर करेंगे शाम के छह बज के अठारह मिनट तक। इसके बाद तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे। चलिए जानते हैं क्या कहते हैं आपके टैरो कार्ड्स, क्या कहते हैं करिश्मा के करिश्माई पत्ते। बात करेंगे सबसे प्रथम राशि मेष की। तो मेष राशि की अगर हम बात करें तो आपके लिए कार्ड्स आए हैं टेन ऑफ सॉर्ड्स, वहीं पे स्ट्रेंथ कार्ड आया है और फाइव ऑफ पेंटिकल्स कार्ड आया है। आज किसी चीज को लेकर के समापन हो सकता है, वहीं पे पैसों का ध्यान रखने की आवश्यकता है। और अगर हम बात करें आपके स्वास्थ्य की, स्वास्थ्य को लेकर के धैर्य बनाए रखें, चीजें अच्छी हो जाएंगी। आपके लिए सही रहेगा आज के दिन आप लोग जो है माता की उपासना करें, माता ब्रह्मचारिणी को लाल पुष्प अर्पित कर दें। बात करेंगे अगली राशि, हम बात करेंगे वृषभ राशि के जातकों की। वृषभ राशि के लिए कार्ड्स आए हैं seven of pentacles, four of wands और नाइन ऑफ कप्स। आज किसी चीज को लेकर के अनसेटिस्फैक्शन मन में बनी रह सकती है, जिस वजह से परेशान रहेंगे, मगर वहीं पे परिवार में खुशहाली का माहौल बना रहेगा। जिस चीज को लेकर अनसेटिस्फैक्शन बनी हुई है, हो सकता है वो विश भी बहुत जल्द पूरी हो जाए। तो दिन थोड़ा सा ऑफ एंड ऑन ऑफ रहेगा, मगर फिर भी चीजें बेहतर होंगी आपके जीवन में। आपके लिए सही रहेगा आज के दिन माता को आप लोग जो है कमल का पुष्प अर्पित करें। बात करेंगे मिथुन राशि के जातकों की। मिथुन राशि के लिए कार्ड्स जो हैं बहुत ही अच्छे आए हैं। आपके लिए कार्ड्स आए हैं knight of wands, queen of cups और एट ऑफ पेंटिकल्स। आज धन राशि को लेकर के uh, कोई खुशखबरी आ सकती है, धन प्राप्त हो सकता है, मगर वहीं पे जल्दबाजी में कोई कार्य ना करें, इमोशनल होकर के कोई डिसीजन ना लें, ज्यादा अच्छा रहेगा। आपके लिए सही रहेगा आज के दिन आप लोग जो है आ, माता को पान का पत्ता अर्पित करें। बात करेंगे अगली राशि, हम बात करेंगे कर्क राशि के जातकों की। कर्क राशि के लिए कार्ड्स आए हैं द हाई प्रिस्टेस, टावर और टेन ऑफ कप्स का। आज सडनली डाउनफॉल आ सकता है, किसी चीज को लेकर के परेशान हो सकते हैं, मगर माता का संयोग, सपोर्ट बना रहेगा, जिस वजह से आपके अधूरे कार्य जो है वो पूरे होंगे, संपन्न होंगे। और वहीं पे अगर बात करें परिवार की, परिवार में खुशहाली का माहौल बना रहेगा। कर्क राशि के जातकों के लिए अच्छा रहेगा आज के दिन। आप लोग यदि माता को पंचामृत का भोग लगाएं, लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे अगली राशि सिंह की, तो सिंह राशि के लिए कार्ड्स आए हैं seven of swords, six of wands और एट ऑफ वॉन्ड्स का। आज किसी चीज को लेकर के परेशानी आ सकती है, स्वास्थ्य का ध्यान रखना है स्पेशली। और वहीं पे अगर हम बात करें आपके करियर की, करियर में नए लाभ आ सकते हैं, प्रमोशन हो सकता है। इसके अलावा जानबूझ के कोई ऐसा काम ना करें जो कि आपको खुद को गलत लगे, इन सब चीजों से बचें। आज के दिन माता को गुड़ का भोग लगाएं। बात करेंगे कन्या राशि के जातकों की, तो कन्या राशि के लिए कार्ड्स आए हैं queen of wands, wheel of fortune, ace of cups. आज अगर देखा जाए तो महिलाओं के लिए कन्या राशि की स्पेशली दिन बहुत अच्छा रहेगा, भाग्य पूरा पूरा साथ देगा हर कार्य को लेकर के। और ऐसा नहीं कि केवल महिलाओं के लिए, बल्कि जो कन्या राशि के जातक हैं उन लोगों के लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा, भाग्य पूरा साथ देगा। लव रिलेशनशिप के मामले में नई शुरुआत हो सकती है, अगर पुराना कोई साथी आपका रूठ गया है तो वो मान भी सकता है। आपके लिए सही रहेगा आज के दिन। आप लोग जो है माता को हरी चुनरी अर्पित करें। बात करेंगे तुला राशि के जातकों की। तुला राशि के लिए अगर देखें तो कार्ड्स आए हैं the devil, two of swords और एस ऑफ वॉन्ड्स। आज कहीं ना कहीं चिंतित हो सकते हैं अपने करियर को लेकर के, मगर वहीं पे आ, किसी थर्ड पर्सन के इन्फ्लुएंस में नहीं आना है। अगर किसी व्यक्ति की बातों में आते हैं आप तो अपना खुद का नुकसान करेंगे। इसके अलावा नेगेटिव थिंकिंग से इस समय पे दूर रहिएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपके लिए सही रहेगा आज के दिन। आप लोग जो है आ, माता को आप लोग जो है आज के दिन कमल का पुष्प अर्पित करें। बात करेंगे अगली राशि वृश्चिक की। वृश्चिक राशि के लिए कार्ड्स आए हैं द मून, साथ साथ कार्ड आया है सेवन ऑफ कप्स का और कार्ड आया है नाइट ऑफ कप्स का। आज किसी चीज़ को लेकर के चिंतित हो सकते हैं, कोई अपना आपका फायदा उठाने की कोशिश कर सकता है, इन चीज़ों से बच के रहिएगा। मगर वहीं पे इमोशनली बैलेंस्ड रहिएगा, क्योंकि हो सकता है फ्लो फ्लो में आप किसी को गलत बोल जाएं। इमोशनली आपको आपका पार्टनर आज के दिन सपोर्ट जरूर करेगा, तो उनको भी सपोर्ट जरूर करें, आपके लिए सही रहेगा आज के दिन। आप लोग जो है आ, माता को श्रृंगार का सामान जरूर अर्पित करें। बात करेंगे धनु राशि के जातकों की। धनु राशि के लिए कार्ड्स आए हैं ace of swords, the fool और साथ साथ पेज ऑफ सॉर्ड्स का। देखा जाए तो आज किसी चीज को लेकर के नई शुरुआत हो सकती है, नए मन में सोच विचार आ सकते हैं जिसके प्रति मन करेगा आपका कि आप कोई कार्य वो कर पाए। इसके अलावा किसी चीज को लेकर के लापरवाह भी हो सकता है आज, तो कार्य अगर करने की सोच रहे हैं तो लापरवाही ना करें, इस चीज का स्पेशली आप ध्यान रख के चलिए। अगर लापरवाही करेंगे तो वो कार्य संपन्न नहीं हो पाएगा, आपके लिए सही रहेगा आज के दिन। आप लोग जो हैं माता को आज के दिन बेसन के मिष्ठान का भोग जरूर लगाएं। बात करेंगे हम मकर राशि के जातकों की। मकर राशि के लिए कार्ड्स आए हैं थ्री ऑफ पेंटिकल्स, जजमेंट और नाइन ऑफ सॉर्ड्स का। आज आपको जो है अपनी पुरानी गलती सुधारने के मौके मिलेंगे, मगर वो अवसर आप खुद खो सकते हैं, इसलिए ऐसे अवसर को खोए ना, इस चीज़ का ध्यान रख के चलिए। पैसों का ध्यान रख के चलिए स्पेशली, और अगर आप कहीं पर ट्रैवल कर रहे हैं तो चोरी चकारी से बच के रहिएगा, जेब कतरों से सावधान रहिएगा, यही सबसे बेहतर रहेगा, आपके लिए सही रहेगा। आज के दिन आप लोग जो है मकर राशि के जातक माता को एक नारियल जरूर अर्पित करें। बात करेंगे हम कुंभ राशि के जातकों की। कुंभ राशि के लिए कार्ड्स आए हैं the lovers, king of wands, justice. Kumbh राशि के लिए बहुत अच्छा दिन रहेगा, रिलेशनशिप के लिए स्पेशली बहुत अच्छा दिन रहेगा। इसके अलावा आज माता पिता का सपोर्ट बना रहेगा। कुछ कोर्ट कचहरी या मुकदमे से संबंधित कोई परेशानी हो रही थी तो वो भी आज के दिन समाप्त होगी। दिन काफ़ी हद तक आपको लाभ देगा। तो बात करेंगे आप लोगों के उपाय की। आप लोगों के लिए सही रहेगा आज के दिन माता को नौ लौंग अर्पित जरूर करें। बात करेंगे अंतिम राशि मीन राशि के जातकों की। तो मीन राशि के लिए कार्ड्स आए हैं six of pentacles, ace of pentacles और साथ साथ कार्ड आया है द एम्परर का। आज पैसों को लेकर के नई शुरुआत हो सकती है, रुका हुआ धन वापस आ सकता है, लेन देन का सही समय है। पिता से आज आपको फाइनेंशियली गेन्स हो सकते हैं, तो दिन बहुत अच्छा है फाइनेंस को लेकर के। ओवरऑल दिन बहुत अच्छा रहेगा, चाहे वो रिलेशनशिप हो चाहे वो आपकी हेल्थ क्यों ना हो, आपके लिए सही रहेगा। आज के दिन आप लोग जो है माता को सुपारी जरूर अर्पित करें। चलिए बात करेंगे अंतिम टिप ऑफ द डे की। माँ ब्रह्मचारिणी का दिन है आज के दिन। माता का पूजा करना, माता की पूजा करना, माता की सेवा करना बहुत खास रहता है। इसके अलावा यदि आज के दिन आप लोग जो है माता को गुलाब के पुष्प अर्पित करें तो आपको और भी लाभ प्राप्त होगा। अगर धन से संबंधित परेशानी है तो आज के दिन माता को ग्यारह गुलाब अर्पित करें, साथ साथ एक चांदी का सिक्का अर्पित करते हैं। ऐसा करने से आपके जीवन में खुशियां बनी रहेंगी। और ये गुलाब की जो है और ये जो चांदी का सिक्का है, ये माता की पूजा के बाद आप लोग जो है अपने जो आपका रसोई घर है उसमें रखे हुए चावलों में मिला दें। ऐसा करने से माता अन्नपूर्णा की भी कृपा आप, आपके ऊपर बनी रहेगी और साथ साथ धन से संबंधित परेशानियां भी नहीं होंगी। तो चलिए फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए astro tak. नमस्कार, जय श्री राधे।